जब जेसीबी मशीन द्वारा हनुमान जी की मूर्ति तोड़ी जा रही थी, तब हुआ एक ऐसा चमत्कार जिसने यह साफ साफ बता दिया कि क्या होता है जब हनुमान जी से टक्कर लेता है कोई। यह सच्ची घटना सुनने से पहले हनुमान जी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिखें, ताकि हनुमान जी की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। आज हम आपको हनुमान जी का एक ऐसा चमत्कार बताने जा रहे हैं जो अविश्वसनीय है। मध्य प्रदेश में एक ऐसा नज़ारा देखने को मिला जिसे देखकर हर कोई दंग रह गया। दरअसल यहाँ एक पहाड़ी इलाके पर रोड निर्माण के लिए जेसीबी से खुदाई चल रही थी। तभी वहाँ खुदाई करने वालों को एक बंदर दिखाई दिया जो दिखने में बहुत ही बड़े आकार का था और उसे देख ऐसा लगा मानो स्वयं हनुमान जी धरती पर आ गए हों। वहाँ मौजूद लोग बताते हैं कि जब जमीन की खुदाई की जा रही थी तो इस दौरान जमीन से हनुमान जी की एक प्रतिमा निकली, लेकिन यह मूर्ति उस समय किसी को दिखाई नहीं दी और जेसीबी मशीन तो चालू थी। जैसे ही जेसीबी मशीन हनुमान जी की मूर्ति को खंडित करने वाली ही थी, ठीक उसी समय एक बंदर की तेज आवाज सुनाई दी। अगर खुदाई करने वालों को वह बंदर नहीं दिखाई देता तो वह हनुमान जी की मूर्ति को हानि पहुंचा देते। उस घटना के संबंध में जब जेसीबी ड्राइवर से इस बारे में बात की गई तो उसने बताया कि रोड निर्माण का कार्य चल रहा था और जिस जगह पर हनुमान जी की मूर्ति निकली ठीक एक दिन पहले उसी जगह पर मशीन खराब हो गई थी। वह बताता है कि शायद हनुमान जी नहीं चाहते थे कि उस मूर्ति वाले एरिया की खुदाई हो, लेकिन वह ड्राइवर बताता है जब मशीन को ठीक कराया गया तो अगले दिन उस मशीन ने काम करना शुरू कर दिया और खुदाई फिर से आरंभ की गई। परंतु जब उस जगह पहुंचा गया जहां हनुमान जी की प्राचीन मूर्ति थी तो वहां अचानक से एक बंदर दिखाई दिया जो दिखने में आम बंदरों की तरह बिल्कुल नहीं था, जो बहुत गुस्से में था और उसके बगल में हनुमान जी की मूर्ति भी दिखाई दे रही थी। हनुमान जी का ऊपरी हिस्सा जमीन के बाहर था तो आधा हिस्सा जमीन के अंदर। उनकी पूंछ और गदा साफ दिखाई दे रही थी और बंदर उन्हीं के पास खड़ा हुआ था। ड्राइवर समेत वहां जो लोग मौजूद थे सभी इस चमत्कार को देखकर हैरान थे। जब इस चमत्कार की खबर आसपास के गांव वालों को पता चली तो सभी लोग इकट्ठे हो गए और सभी ने माना कि यह हनुमान जी का ही चमत्कार है। उस बंदर ने हनुमान जी की मूर्ति को क्षति होने से पहले ही बचा लिया। वहां के लोगों के मुताबिक हनुमान जी की इस प्राचीन मूर्ति को दिव्य मूर्ति माना जाता है और दूर-दूर से लोग इस मूर्ति का दर्शन करने आते हैं और हनुमान जी का आशीर्वाद लेते हैं। दोस्तों, यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम, जय bajrangbali लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। आगे भी ऐसे वीडियो लगातार देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।